हेडफोन लगा के वीडियो देखें प्लीज़, तो आपको ज़रूर समझ में आएगी। वैसे भी आपको समझ में आएगी, हेडफोन से बेटर साउंड आपको मिलेगा। जैसा मैंने लिखा हुआ है Basic and Advance, तो आपको यहाँ पे जो भी क्वेश्चन होंगे वो बेसिक से स्टार्ट होके एडवांस तक आपको ले जाएंगे। ठीक है, बिल्कुल लो लेवल से आप स्टार्ट कर सकते हो। हमारी कुछ वीडियो होंगी स्टार्टिंग में जो बिल्कुल लो लेवल से होंगी, आगे जाके आपको एडवांस में मिलेंगी। तो percentage हमें पहले यही देखना है, percentage क्या है, कैसे सॉल्व होता है। सबसे पहले percentage हटाने के लिए हम हंड्रेड का डिवाइड करते हैं। ठीक है, कोई भी वैल्यू कितनी बड़ी हो उसे हंड्रेड परसेंट में लिखा जाता है, मतलब छोटी फॉर्म में लिखने के लिए percentage का यूज किया जाता है। एक्चुअल में सीधी बात तो ये है, कोई बोले दो सौ तीन सौ परसेंट वो सॉल्व करने के लिए होती है, लेकिन एक्चुअल में होती है हमारी हंड्रेड परसेंट तक ही है। ठीक है, तो हम सॉल्व कितनी कर सकते हैं, कितनी भी, लेकिन होती कितनी, हंड्रेड। जैसा हमें ये क्वेश्चन दिया है, question number one, thirty percent of x equal to seventy two, the value of x is. तो किसी एक वैल्यू का तीस परसेंट सेवेंटी टू के इक्वल है, तो हमें x की वैल्यू बतानी है। ठीक है, तो देखो यहाँ पे एक क्लियर आपको बता दूँ, और percentage में कहीं ऑफ मिल रहा है, percentage क्या पूरे मैथ में तो मोस्टली उसका मतलब होता है मल्टीप्लाई, और इज मतलब बी वर्ब, बी वर्ब कहीं मिल रही तो इसका मतलब है आपका कि वो इक्वल में है। तो यही लिखा है thirty percent of x equal to seventy two. ठीक है, तो देखिए यहाँ पे हम percentage हटा रहे हैं तो हंड्रेड का हमने डिवाइड किया हुआ है। ठीक है, और ऑफ हटा रहे हैं तो देखो हमने मल्टीप्लाई किया हुआ है, तो thirty into x upon hundred equal to seventy two. ठीक है, तो x equal to क्या हो जाएगा, अब हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है तो x हमें सिंगल रखना होगा, जो न्यूमिनेटर है उसे डिनोमिनेटर, जो डिनोमिनेटर है उसे न्यूमिनेटर दूसरी साइड में ले जाके हम कर देते हैं। Seventy two into hundred upon thirty. ठीक है, तो अब हमें ये यहाँ से सॉल्व करना है, तो हमें ये पूरी कैलकुलेशन अपनी करनी है, कट करके सॉल्व करना है। ठीक है, तो पहले तो ये है कि डिनोमिनेटर और न्यूमिनेटर चेंज इसीलिए हो रहे हैं क्योंकि हम दूसरी साइड में लेके जा रहे हैं, इस पर आपको पूरा फोकस करके रखना है अपना। ठीक है, जब भी आप कर पाओगे जी, क्योंकि दूसरी साइड में जाने पे हमारी फॉर्म चेंज हो जाती है और ये हमारा होना ज़रूरी भी है। अगर हम फॉर्म चेंज नहीं करेंगे तो मैं आपको किसी वीडियो में बताऊंगा फॉर्म चेंज होने का कारण मल्टीप्लाई करना या डिवाइड करने से कुछ रिलेटेड होता है, वो मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे देखो मैंने जीरो से हंड्रेड कट किया, जी हंड्रेड का एक जीरो कट किया, थ्री से सेवेंटी टू कट किया, कितनी बार में, ट्वेंटी फोर टाइम्स में। ठीक है, सेवेंटी टू वो seven twenty four into ten कितना हुआ, टू फोर जीरो हमारा आंसर। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, Forty percent of x one G equal to कितना होगा one hundred four, the value of x is, तो एक्स की वजह में वैल्यू बतानी है। तो देखो वही मैंने लिखा है कि forty percent of x equal to one zero one zero four, जो आपको मैंने बताया था ऑफ हटाने के लिए मल्टीप्लाई, percentage हटाने के लिए हंड्रेड का डिवाइड, और इसके प्लेस पे इक्वल हमने किया ही है। अब हमें फिर से वैल्यू हमें एक्स की ही चाहिए, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे एक्स को हम अकेला छोड़ेंगे और सारी चीज़ें हैं उनको हम अलग करेंगे, मतलब दूसरी साइड ले जाएंगे। दूसरी साइड में जो न्यूमिनेटर में वो डिनोमिनेटर, जो डिनोमिनेटर है वो न्यूमिनेटर। न्यूमिनेटर हमारा ऊपर वाला होता है, डिनोमिनेटर हमारा नीचे वाली वैल्यू होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम अब इसे सॉल्व करेंगे। तो देखो जीरो से जीरो पहले हमें कट करना होगा, फोर्टी का जो जीरो है इससे हम हंड्रेड का एक जीरो कट करेंगे, ठीक है। यहाँ से हम क्या करेंगे, हंड्रेड का जीरो कट कर देंगे। तो ऊपर हमारा क्या बचा टेन, और नीचे क्या बचा फोर। तो फोर से हम वन हंड्रेड फोर कट करेंगे कितने टाइम में, ट्वेंटी सिक्स टाइम में। क्योंकि देखो और वन हंड्रेड होता तो हम कट करते तो कितना वन तो हमारा आता ट्वेंटी फाइव, और वन हंड्रेड फोर है तो हमारा आएगा ट्वेंटी सिक्स। तो देखो फोर से वन वन हंड्रेड फोर हमने कट किया तो हमारा आंसर आया twenty six. Twenty six into ten तो हमारा आंसर कितना आएगा x equal to two six zero. तो हमारे एक्स की वैल्यू क्या होगी टू सिक्स जीरो। यही हमारा आंसर है। बहुत ही सिंपल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी आपको लग रहा है कि दो तीन स्टेप में ऐसे, जब आपको प्रैक्टिस हो जाएगी ना तो क्वेश्चन पढ़ते ही सीधा आंसर टिक करोगे, बस ये प्रैक्टिस से ही आते हैं, ठीक है। और जितना हो सके इस पर प्रैक्टिस करना, और जो भी प्रॉब्लम हो मुझसे बताना कमेंट में। और उम्मीद है कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। Thank you for watching this video. और कोई भी प्रॉब्लम आ रही है आपको, एडवांस वीडियो आपको आगे मिलती जाएंगी रेगुलरली। इसका एडवांस पार्ट है, थोड़ा थोड़ा इंक्रीज़ होके स्टार्टिंग में शायद सेकंड वीडियो में आपको इंक्रीजमेंट लगे भी या ना लगे, आगे चल के आपको बहुत इंक्रीजमेंट लगेगा। Thank you.